अयोध्या के Rammandir में सफाई करने वाली एक लड़की के साथ गैंगरेप का मामला सामने आया है। इस मामले में नौ लोगों को आरोपी बनाया गया है। पीड़िता ने इस मामले में पुलिस पर भी कई गंभीर आरोप लगाए हैं। तो वहीं इस मामले में Congress नेता ने भी ये सवाल किया है कि क्या अयोध्या पर भी बुलडोजर चलेगा। नमस्कार, मैं शेख जोया, आप देख रहे हैं TheNagari News. सबसे पहले जानते हैं कि इस पूरे मामले को लेकर महिला ने क्या आरोप लगाए हैं। पीड़िता का कहना है कि रिलेशन में रहे उसके दोस्त और उसके साथियों ने उसके साथ कई बार गैंगरेप किया और वीडियो बनाकर ब्लैकमेल कर अलग-अलग जगहों पर कई दिन दुष्कर्म किया। इस मामले में 2 सितंबर को रिपोर्ट दर्ज की गई थी, लेकिन पुलिस ने उसे उसके परिवार को मीडिया से दूर रहने के लिए धमकी दी। पीड़िता ने बताया कि मैं श्री राम जन्मभूमि में काम करती हूँ, इस घटना के बाद से मेरा काम भी छूट गया है। पीड़िता ने बताया कि उसकी एक लड़के से दोस्ती हुई, उसके बाद वो रिलेशन में आ गए, लेकिन लड़का अचानक अपने दोस्तों के साथ बातचीत कर मेरे साथ जबरदस्ती की और जब मैंने भागने की कोशिश की, इस दौरान मेरे सिर में चोट भी लग गई, जिससे मैं बेहोश हो गई। उन लोगों ने मेरे साथ गलत काम किया। शाम को होश में आए तब वहां केवल दो ही लड़के, वंश चौधरी और विनय थे। इसके बाद वो लोग मुझे गेस्ट हाउस से एक गैराज पर ले गए, वहां पर भी उन्होंने मेरे साथ दुष्कर्म किया और मेरा वीडियो बना लिया, जिससे वो मुझे ब्लैकमेल कर रहे थे। इसके बाद 28 तारीख को एप्लीकेशन महिला थाने देने जा रही थी, तब भी इन लोगों ने फोन कर मुझे डराया, धमकाया और कहा कि जो तुम्हारे साथ हुआ है वही तुम्हारी बहनों के साथ भी होगा, तुम्हारे घर वालों के लिए भी अच्छा नहीं होगा। इसके बाद मैं डर की वजह से लौट आई। इसके बाद इकतीस तारीख को फिर मैं एप्लीकेशन लेकर महिला थाने गई तो उन्होंने कहा कि ये सारी घटना झूठ है, जो एप्लीकेशन में लिखा है वो सही नहीं है। उन्होंने मुझे ही गलत बताया और कहा कि वो लड़के ऐसा कर नहीं सकते। 2 सितंबर को 12 बजे तक मैंने इंतजार किया, जब मेरे पास कोई फोन नहीं आया तब मैं एसएसपी ऑफिस गई। उसके बाद वहां से आदेश हुआ तब मैं एसपी सिटी साहब के यहाँ गई, तब महिला थाने और कैंट के एसएचओ को बुलाया गया और कहा गया कि मेरा केस दर्ज किया जाए। हम वहां 2 बजे से बैठे थे, लेकिन पुलिस ने 9 बजे तक हमारा केस दर्ज किया और रात 11 बजे मेरा मेडिकल हुआ। 36 घंटे मुझे थाने में बैठने के बाद भी एफआईआर कॉपी नहीं दी। वहीं इस मामले में पुलिस का कहना है कि जांच में ये बात सामने आई है कि अलग-अलग दिन जब युवती अपने परिचित युवक से मिलने गई थी, तब उसके दोस्त और उसके साथियों ने युवती के साथ दुष्कर्म किया। मधुवन सिंह एसपी सिटी अयोध्या ने कहा कि ये प्रकरण थाना कैंट का है और ये मामला 2 हफ्ते पुराना है। पीड़िता द्वारा 2 सितंबर को थाने कैंट में मुकदमा दर्ज कराया गया, जिसमें ये तथ्य संज्ञान में आया है कि पीड़िता जब अपने पूर्व परिचित मित्र से मिलने विभिन्न तिथियों में गई, तब उसके दोस्त और उसके साथियों ने सामूहिक दुष्कर्म किया। पुलिस ने शारिक को और 2 किशोर को रेप के आरोप में और विनय पासी, शिवा सोनकर, उदित सिंह सत्यम को शील भंग के आरोप में गिरफ्तार कर न्यायिक हिरासत में भेजा जा चुका है।
वहीं अब इसको लेकर दिल्ली के पूर्व सांसद और Congress नेता उदित राज ने ट्वीट किया और लिखा, अयोध्या में Rammandir में सफ़ाई कर्मी के रूप में काम करने वाली युवती के साथ सामूहिक दुष्कर्म किया। क्या Rammandir पर भी बुलडोजर चलेगा? अब Congress नेता के इस बयान से कई लोग आपत्ति ज़ाहिर कर रहे हैं। ऐसे तमाम और खबरों के लिए देखते रहे TheNagari News. शुक्रिया।